आज हम भूतकाल या पास्ट पास्ट टेंस के जो थर्ड भेद है, तीसरा भेद है, वो कौन सा है? पास्ट परफेक्ट, उसके वाक्य पढ़ेंगे। कमल, क्या तुम सिनेमा नहीं गए थे? Kamal had you not gone to the cinema? क्या तुम नहीं गॉन मतलब गए थे, थर्ड फॉर्म लगेगी गो, गो की थर्ड फॉर्म गॉन है, टू द सिनेमा मतलब जो पिक्चर हॉल होता है। क्या तुम सिनेमा नहीं गए थे? बिमल, नहीं। Bimal, no I had not. Rama, क्या वह दुकान बंद कर चुका था? Rama, had he closed the shop? Had he क्या वह क्लोज्ड मतलब बंद कर चुका था, द शॉप दुकान। तो ये क्लोज मतलब बंद करना और क्लोज की थर्ड फॉर्म है क्लोज्ड। राधा, हाँ कर चुका था। Radha, yes he had. Ram, क्या वह आपको कल तक नहीं मिला? Ram, had he not met you till yesterday? क्या वह नहीं, मीट मतलब मिलना, मीट की थर्ड फॉर्म है मेट, नहीं मिला यू तुमसे, टिल यस्टरडे कल से। क्या वह तुमसे कल या मतलब टिल यस्टरडे कल तक, क्या वह कल तक तुमसे नहीं मिला? श्याम, नहीं वह कल तक मुझे नहीं मिला था। श्याम, नो ही हैडंट मतलब हैड नॉट, हैड नॉट को शॉर्ट में हैडंट लिख दिया, no he had not. Raman, क्या तुम कल खेलने नहीं गए थे? Raman, had you not gone to play yesterday? क्या तुम नहीं गॉन, गो की थर्ड फॉर्म है गॉन, गए थे टू प्ले खेलने के लिए, यस्टरडे मतलब कल। सुधीर, नहीं मैं नहीं गया था। Sudhir, no I had not, नहीं मैं नहीं गया था। सचिन, क्या तुम रोहित से पहले कहीं मिल चुके थे? Sachin, had you met, meet की अगेन थर्ड फॉर्म है, आ, यहाँ पहले हमने यहाँ पे पढ़ी, सेम यहीं पे मीट की third form met. Had you met Rohit anywhere before? क्या तुम मिले थे रोहित से, एनीवेयर मतलब कहीं, बिफोर मतलब पहले, क्या तुम रोहित से पहले कहीं मिल चुके थे? अनुज, हाँ मैं उसे दो साल पहले शिमला में मिला था। Anuj, yes I had met him in Shimla two years ago. I had, हाँ I had met मैं मिल चुका हूँ उससे, या मैं मिला था, हिम उससे, इन शिमला शिमला में, टू इयर्स एगो दो साल पहले। नीरज, क्या तुम्हारे स्टेशन पहुंचने से पहले गाड़ी जा चुकी थी? Neeraj, had the train left before you Reach the station had the train, क्या ट्रेन लेफ्ट मतलब जा चुकी थी, लेफ्ट मतलब चले जाना, जा चुकी थी बिफोर पहले यू रीच्ड, रीच की थर्ड फॉर्म में रीच्ड जब तुम्हारे जाने से पहले द स्टेशन, स्टेशन तक, क्या तुम्हारे स्टेशन तक जाने से पहले ट्रेन जा चुकी थी? सौरभ, हाँ जा चुकी थी। Saurabh, yes it had. Seema, क्या तुम्हारी माँ तुम्हारे घर पहुँचने से पहले बाजार जा चुकी थी? Seema, had your mother gone to market before you reached home? Had your mother, क्या तुम्हारी माँ, गॉन मतलब गो की थर्ड फॉर्म में गोन टू मार्केट जा चुकी थी बाजार, बिफोर यू रीच्ड होम जब तुम घर पहुँचे तुम्हारे घर जाने से पहले क्या तुम्हारी माँ बाजार जा चुकी थी? मीरा, नहीं वे नहीं जा चुकी थी। Meera, no she hadn't, hadn't मतलब had not, no she had not, नहीं वो नहीं गई थी।